हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर Dhruvi's Food Hub. आज हम बनाएंगे cafe style sandwich और coldcoffee. Sandwich बनाने के लिए हमें चाहिए एक बोल और उसमें हम डालेंगे चार उबले हुए आलू, आधा कप हरे मटर, उसे भी हम बॉईल कर लेंगे, आधी छोटी चम्मच लहसुन, आप चाहो तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। फिर हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच हरी चटनी, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर है। फिर हम डालेंगे एक मुट्ठी धनिया। फिर हम उसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच Schezwan Sauce, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काला नमक और आधी छोटी चम्मच Peri Peri Masala. फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप पनीर, इसे हमें ग्रेट कर लेना है। आप चाहो तो एक चीज़ क्यूब भी डाल सकते हो। फिर हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह मैश कर लेंगे। तैयार है हमारा sandwich का मसाला। फिर हमें इसे Bread पर असेंबल करना है। हम लेंगे चार Bread Slices. इस रेसिपी से टोटल पाँच sandwich बनेंगे। आलू मसाले को हम अच्छी तरह स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहो तो Bread पर बटर लगा के भी मसाला डाल सकते हो। फिर हम ग्रिलर को घी से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहो तो ऑयल या बटर भी यूज़ कर सकते हो। फिर हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे।
दोनों साइड से हमें अच्छी तरह पका लेना है। फिर हमारी sandwich रेडी है। फिर हम बनाएंगे coldcoffee. उसके लिए हम लेंगे एक कप ठंडा दूध, दो छोटी चम्मच चीनी, एक पैकेट Coffee Powder, दो छोटी चम्मच Chocolate Sauce. सभी चीज़ों को हम मिक्सचर में ग्राइंड कर लेंगे। फिर हम एक ग्लास लेंगे और उसमें डालेंगे Chocolate Sauce, ये ऑप्शनल है। फिर हम इसमें डालेंगे Ice Cubes. आइस क्यूब डालने के बाद हम इसमें डालेंगे कॉफ़ी और इसे ठंडा ही सर्व करेंगे। तैयार है हमारी coldcoffee. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। थैंक यू, धन्यवाद।